दोस्तों बात करें तो snapdragon 888 में काफी सारी रिपोर्ट आ रही है हीटिंग इश्यूज की, यानी कि OnePlus 9 सीरीज के बारे में बात करें, स्पेशली 9 Pro में काफी सारे यूजर्स ने रिपोर्ट किया आइडियल बैटरी ड्रेन काफी ज्यादा हो रहा है और यहां तक कि फोन के अंदर कैमरा अगर थोड़ा सा ज्यादा यूज कर लिया उसके अंदर वार्निंग आने लगती है Overheating की। और मैं यहाँ पे सिर्फ oneplus 9 pro तक बात नहीं कर रहा हूँ। अभी सबसे पहला snapdragon 888 के साथ कौन सा फोन रिलीज हुआ था? ग्लोबल लेवल पर रिलीज हुआ था दिसंबर के महीने में Mi 11। और हाँ, Mi 11 के अंदर भी काफी सारे यूजर्स ने रिपोर्ट किया Overheating की प्रॉब्लम। तो आखिर क्या snapdragon 888 सच में Overheat कर रहा है या फिर सिर्फ एक मिथ है? पीछे की असली कहानी क्या है, इस वीडियो में पता लगाने की कोशिश करते हैं। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है, इंटरेस्टिंग लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे, या सब्सक्राइब करो यार। आप में से काफी सारे लोग देखते हैं पूरा वीडियो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, so subscribe to the channel. लेकिन सबसे पहले बात करते हैं आखिर ये Overheating यार होती क्या है। मतलब कि दो चीजें होते हैं ना समझने के, कि फोन आपने लिया उसे थोड़ा बहुत यूज करोगे तो वो गर्म हो जाता है, तो क्या ये Overheating होता है? वेल, इसे हम हीटिंग कह सकते हैं लेकिन इसे हम Overheating नहीं कह सकते, क्योंकि देखा जाए तो जिस तरीके से मोबाइल फोन काम करता है उसके अंदर हीटिंग तो होना नॉर्मल ही है। अगर आप मोबाइल फोन में कोई भी काम करोगे और थोड़ा सा भी अगर इंटेंसिव हो जाओगे तो फोन जो होता है वो तो गर्म होता है। दुनिया का आप कोई सा भी फोन ले लो, महंगे से महंगा, सस्ते से सस्ता, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो गर्म होता है। इसे हम Overheating नहीं कह सकते। तो अगर Overheating की सही डेफिनेशन क्या होगी? वेल, Overheating के बारे में जब बात करते हैं ना तो हम बात करते हैं यहाँ पे प्रोसेसर की। जब प्रोसेसर पे जरूरत से ज्यादा लोड पड़ता है और जब लोड पड़ने के कारण वो जरूरत से ज्यादा गर्म होने लगता है, कई बार वो इतना ज्यादा गर्म हो जाता है कि फोन के दूसरे कंपोनेंट्स को नुकसान ना पहुंचा दे, उसे हम Overheating कहते हैं। अब इसको समझाने के दो तरीके कि एग्जैक्टली आपने एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया कि हाँ इतने डिग्री सेल्सियस पे अगर वो प्रोसेसर का टेम्परेचर अगर रीच कर जाएगा तो हाँ वो ज़रूरत से ज़्यादा हीट हो रहा है और इस पर्टिकुलर टेम्परेचर में वो दूसरे कंपोनेंट्स को अफेक्ट कर सकता है। बिल्कुल ऐसी चीज़ें होती है और इस चीज़ को रोकने के लिए कंपनीज क्या करती है, वो करती है थर्मल थ्रॉटलिंग को, यानी कि फ़ोन के आगे आपको वार्निंग देखने को मिल रही है कि फ़ोन का जो प्रोसेसर है वो Overheat हो रहा है, उसकी फंक्शनलिटी लिमिट कर दी। कुछ केसेस के अंदर फ़ोन की परफॉर्मेंस डिग्रेड कर दी जाती है, यानी कि क्लॉक स्पीड जानबूझ के कम कर दी जाती है, जिससे ओवरऑल फोन की परफॉर्मेंस कम होती है और आपको फोन के अंदर हैंग और लैग महसूस होने लगता है। जी हाँ, इस टाइप की चीजें होती है। और एक और इंटरेस्टिंग बात यह रहती है कि जब जरूरत से ज्यादा टेम्परेचर हो जाता है तो कई बार ऑटोमेटिकली जो फोन है ना वो शटडाउन भी हो जाता है। जी हाँ, इस टाइप की कहानी हमने देखी है पास में और ये सारी चीजें नॉर्मल होती है। यानी कि अगर कोई भी फोन अगर Overheat कर रहा है, आपको परफॉर्मेंस में डिप देखने को मिलेगा, उसका आप अच्छे तरीके से यूज नहीं कर पाओगे। यहाँ तक कि अगर आप बेंचमार्किंग वगैरह रन कर रहे हो ना तो उसमें भी जो स्कोर्स होते हैं ना बहुत ही ज्यादा उसमें ड्रास्टिक डिक्रीज देखने को मिलेगा। कहने का मतलब ये कि स्कोर पहले से ज्यादा कम हो जाएगा, क्योंकि जो प्रोसेसर है ना वो अपनी जो परफॉर्मेंस है वो कम कर लेगा। जी हाँ, अगर इस टाइप का केस होता है तो उस केस के अंदर हम उसे कहते हैं Overheating. अब Overheating तो यही चीज होती है बेसिकली। अगर कोई भी मोबाइल फोन अगर आप यूज करोगे उसके अंदर हीटिंग वगैरह तो नॉर्मल होगी, लेकिन नॉर्मल हीटिंग के अंदर भी उसकी परफॉर्मेंस के अंदर या फिर रेगुलर यूज के अंदर आपको कोई भी ऐसा डिप देखने को नहीं मिलेगा। जैसा वो चल रहा है वो चलता रहेगा, हल्का सा आपको गर्म देखने को मिलेगा। और कुछ केसेस में ये होता है कि फ़ोन है वो हल्का सा गर्म ही हुआ है, लेकिन उसके अंदर परफॉर्मेंस में जो डिक्रीमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है। और ऐसा हमने अभी नहीं देखा, हमने पास में काफ़ी सारे Mediatek के चिपसेट के साथ भी ये कहानी देखी है। इसके साथ ही बात करें तो snapdragon के प्रोसेसर में पास में ये चीज़ हुई थी। क्या आप लोग को याद है snapdragon 615, 617, ये मोटोरोला के फ़ोन यू यूरेका में आपको देखने को मिला था, उसके अंदर हीटिंग इश्यूज थे। और कैसे बात ना करें snapdragon 810 की, कुछ साल पहले एक फ्लैगशिप प्रोसेसर था snapdragon 810 और उसके अंदर आपको काफी ज्यादा हीटिंग इश्यूज देखने को मिलते थे। और इसीलिए Qualcomm ने उसका एक छोटा भाई भी बनाया था snapdragon 808, जिसके अंदर हीटिंग इश्यूज की प्रॉब्लम को काफी तक सॉल्व किया गया था और वो एक छोटा भाई आपको देखने को मिलता था उस फ्लैगशिप प्रोसेसर का। और देखा जाए तो लग रहा है हिस्ट्री ने अपने को यहाँ पे रिपीट कर लिया। snapdragon 888 के अंदर लोगों को हीटिंग इश्यूज देखने को मिल रहे हैं और उसी के चक्कर में लग रहा है कि snapdragon 870 काफी सही डील हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर आपको काफी सही प्राइस में काफी अच्छी परफॉर्मेंस वाला एक अच्छा फोन देखने को मिल जाता है। ये भी काफी सही चीज हो जाती है। लेकिन आखिर पीछे का रीजन क्या कि snapdragon 888 इतना हीट अप हो रहा है? लोगों के काफी सारी थ्योरीज है यहाँ पे। कुछ लोग कह रहे हैं कि कॉर्टेक्स एक्स वन है वो ज्यादा पावर ले रहा है, उसके कारण आपको ज्यादा हीटिंग देखने को मिल रही है। कुछ लोगों को तो ये भी कहना है कि यहाँ पे Samsung की फाइव एन एम की ईयूवी टेक्नोलॉजी का यूज किया गया, तो जैसे Samsung के Exynos हीट करते हैं वैसे लग रहा है कि snapdragon 888 भी हीट कर रहा होगा। वेल, देखा तो ये पीछे के जो बेसलेस लॉजिक हो जाते हैं, असली रीजन पीछे का कुछ और है और वो है पुअर प्रोसेसर ऑप्टिमाइजेशन का। यानी कि जिस तरीके से जो प्रोसेस हैंडल करता है प्रोसेसर, वहां पे उनके प्रॉब्लम है। और सबसे बड़ी जो दिक्कत हुई है ना यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 888 के साथ, वो हुई है यहाँ पे जीपीयू को लेके। बिल्कुल आपने सही सुना, एड्रीनो 650 की जगह यहाँ पे एड्रीनो 660 जीपीयू का यूज किया गया है, जो कि ऑब्वियसली एक एडवांस जीपीयू हो जाता है। लेकिन इस जीपीयू में एक स्पेशलिटी ये है कि यहाँ पे जो क्लॉक स्पीड होती है वो ज्यादा कर दी गई है, यानी कि 587 मेगाहर्ट्ज से बढ़ा के इसे कर दिया गया 840 मेगाहर्ट्ज। यानी कि जो क्लॉक स्पीड में जो डिफरेंस होता है बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा है। और ऐसा Qualcomm ने क्यों किया पता है? यहाँ पे उन्हें बेंचमार्किंग को कंपेयर करना था एप्पल से। एप्पल के प्रोसेसर में जनरली ये चीज की जाती है कि वो बेंचमार्क्स में अच्छा परफॉर्म कर जाते हैं और वहां पे उन्हें कहीं ना कहीं बेंचमार्क्स में उसे हराने के लिए क्लॉक स्पीड को यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा किया गया। अब यही एक रीजन है कि यहाँ पे अगर थोड़ा सा भी एक्सेसिव यूज हो जाता है तो जीपीयू होता है ना, उसका जो पावर ड्रॉ होता है वो बढ़ जाता है। यानी कि अगर हम बात करें, रिपोर्ट से पता चला है कि एक्सट्रीम केसेस के अंदर जो जीपीयू होता है एड्रीनो 660 जीपीयू, वहां पे पावर ड्रॉ 11 वॉट का पहुंच जाता है और जब इसको थोड़ा लाइट यूज किया जाता है तो 7 से 8 वॉट का पावर ड्रॉ होता है। अब देखा है तो मोबाइल फोन की एसओसी के हिसाब से बहुत ज्यादा है, इससे बैटरी ड्रेन भी बढ़ेगा, यानी कि एनर्जी कंजम्पशन भी ज्यादा होगा और बदले में जो हीट है वो भी ज्यादा निकलेगी। अब देखा जाए तो एक ब्रूट फोर्स अप्रोच है, यानी कि क्लॉक स्पीड बढ़ा के डेफिनेटली अपने प्रोसेसर को थोड़ा सा ज्यादा परफॉर्मेंस में ज्यादा अच्छा दिखाने के लिए Qualcomm ने ऐसा किया है और ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिलती रहे, इसलिए सारी चीजें उसे करी हैं ताकि वो एप्पल की ए सीरीज को कहीं ना कहीं कंपीट कर सके।
बेसिक चीज़ तो यहाँ पे ये हो जाती है और इसी कारण से आपको काफ़ी सारे केसेस में जहाँ पे जीपीयू का थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ होता है वहाँ पे आपको हीटिंग देखने को मिल रही है। अब जीपीयू का यूज़ वीडियो प्लेबैक के अंदर भी होता है, कई बार कैमरा यूज़ करते हैं आप तो वहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है और इसलिए यहाँ पे जो Overheating की प्रॉब्लम है ना वो देखने को मिल रही है। यानी कि काफ़ी सारे लोगों ने वन प्लस में फोन्स में कंप्लेन करी थी कि कैमरे को अगर लॉन्ग टर्म तक यूज़ करें वहाँ पे वार्निंग आने लगती है। जी हाँ, और शायद यही एक रीज़न है कि जीपीयू उस समय ज़्यादा हाई क्लॉक स्पीड पे लंबे समय तक काम कर रहे तो ज़्यादा हीट निकल रही होगी। इवन लोगों ने बेंचमार्क्स के अंदर भी बोला कि आप कंसिस्टेंटली बेंचमार्क्स रन करें और कुछ समय के बाद उसमें थर्मल थ्रॉटलिंग होगी और बेंचमार्क स्कोर में काफ़ी बड़ा एक डिप देखने को मिलेगा। इवन काफ़ी सारे लोगों ने बोला कि जब एट की वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, फोर के वीडियो प्लेबैक वगैरह करते हैं और उस समय भी लोगों ने यहाँ पे Overheating की प्रॉब्लम को बताया। अब पीछे का जो रीजन जो समझ में आ रहा है वो यहाँ पे आ रहा है कि यहाँ पे जो जीपीयू लगातार हाई स्पीड के अंदर काम करने के लिए डिजाइन किया गया है और इसीलिए आपको ज्यादा जल्दी जो फोन है वो हीट अप हो रहा है। अब सवाल आता है क्या हम इस Overheating की प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व नहीं कर सकते? वेल, ये जो प्रॉब्लम है ना यहाँ पे डेफिनेटली सॉल्व हो सकती है, जैसे कि हमें पता है सॉफ्टवेयर अपडेट से, और एक सॉफ्टवेयर अपडेट शायद आपको Qualcomm की तरफ से देखने को मिले, जिससे हम कह सकते हैं ड्राइवर का अपडेट। यानी कि मेरे को क्या लग रहा है कि अभी Qualcomm ने क्या किया होगा कि यहाँ पे जो ड्राइवर्स डाले होंगे जो कि उन्होंने snapdragon 888 के लिए बनाएंगे वो शायद जल्दीबाजी में बनाए होंगे, और वहां पे जो प्रोसेसर मैनेजमेंट रहता है कि कहाँ पे जीपीयू की फ्रीक्वेंसी को ज्यादा यूज करना है, कहाँ पे उसे कम यूज करना है, वो चीज शायद अभी अच्छे तरीके से डिफाइन नहीं होगी, शायद इसलिए आपको अभी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। और हो सकता है आने वाले समय Qualcomm इसके ड्राइवर वगैरह रिलीज कर दे या फिर इस प्रॉब्लम को अलग लेवल से फिक्स कर दे, उसके बाद आपको जो हीटिंग इश्यूज होते हैं वो रिजॉल्व होते हुए देखने को मिल सकते हैं। यहाँ तक कि हमने वन प्लस की तरफ से भी सुना कि वो आने वाले समय में सॉफ्टवेयर अपडेट रिलीज करेंगे जो कि शायद इस प्रॉब्लम को और अच्छे तरीके से फिक्स कर दे। लेकिन पीछे का जो बेसिक रीजन यहाँ पे समझ में आ रहा है कि प्रॉब्लम तो एग्जिस्ट करती थी चिप के अंदर और शायद इसे सॉफ्टवेयर से कहीं ना कहीं इसकी थर्मल लिमिट को कंट्रोल करके या फिर जीपीयू की स्पीड को थोड़ा सा कम करके या फिर पावर मैनेजमेंट वगैरह में कुछ चीजें चेंजेस करके इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। तो डेफिनेटली प्रॉब्लम ऐसी नहीं कि अनसॉल्वेबल है, डेफिनेटली प्रॉब्लम सॉल्वेबल होती है, लेकिन अभी जिस तरीके से आपको एक हाफ बेक्ड प्रोडक्ट मिला है ना, उसे देख के लगता है कि snapdragon 888 चिप और इसके जो फोन्स जो निकाले गए ना वो बहुत ही ज्यादा जल्दी निकाले गए। मतलब जैसा कि आप लोग को मालूम है ऑलरेडी पिछले साल पेंडेमिक था, चिप शॉर्टेज की प्रॉब्लम हो रही है और Qualcomm के ऊपर प्रेशर था कि ज्यादा जल्दी से जल्दी वो ऐसी चिप डिलीवर करे जो कि एप्पल की ए सीरीज चिप से डायरेक्टली हेड टू हेड जाके कंपीट करे, और इसीलिए उन्होंने जल्दी से जल्दी snapdragon 888 को निकाल दिया। मतलब बात की जाए तो snapdragon 888 के फोन जहां 2021 में देखने को मिलते हैं वो आपको ऑलरेडी 2020 में ही देखने को मिलने लगे। Mi 11 की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, और लग रहा है कि और ज्यादा जल्दी snapdragon 888 के मल्टीपल फोन्स आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिलेंगे।
अब देखने वाली बात होगी उनकी रियल वर्ल्ड में परफॉर्मेंस कैसी रहती है, क्योंकि यहाँ पे लग रहा है कि थोड़ी जल्दीबाजी करके उन्होंने चिप बनाने के अंदर कोशिश करी और फुल और जो फिनिश प्रोडक्ट होता है ना वो उसे बनाने में चुक गए हैं। मतलब चिप तो उन्होंने काफी सही तरीके से बनाई, काफी अच्छे फीचर निकाले और देखा तो काफी पावरफुल चिप बनाई है। हालांकि देखा जाए तो कोई भी अगर आप पावरफुल चीज बनाते उसे एनर्जी तो ज्यादा लगती ही लगती है, तो डेफिनेटली ये हम जितना सोच रहे थे कि पावर एफिशिएंट या एनर्जी एफिशिएंट होगी, शायद उतनी एनर्जी एफिशिएंट नहीं है। हालांकि पावरफुल बहुत है और लग रहा है कि अभी जो इनिशियली जो हीटिंग वगैरह की प्रॉब्लम आ रही है स्पेशली जीपीयू से रिलेटेड, वो लग रहा है कि आने वाले समय में अलग-अलग तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अब देखते हैं चीज आने वाले समय में किस तरीके से सॉल्व होती है और देखने वाली बात होगी Qualcomm इसको किस तरीके से हैंडल करती है और जो मोबाइल फोन कंपनीज है क्या उसे अपडेट से सॉल्व कर पाती कि नहीं कर पाती, ये भी सोचने वाली बात होगी। लेकिन इस ओवरऑल सिनेरियो में देखा जाए तो यहाँ पे snapdragon 870 मेरे को थोड़ी ज्यादा अच्छी चिप लगती है, जहां पे आपको पावर मैनेजमेंट भी अच्छा देखने को मिल रहा है, फ्लैगशिप लेवल की परफॉर्मेंस भी देखने को मिल रही है, 5G सारी चीजें जो आप एक फ्लैगशिप प्रोसेसर में लेना चाहते हो वो सारी चीजें snapdragon 870 के अंदर मिल रही है और उसके फोन भी सस्ते। तो देखा है तो आज के सिनेरियो में snapdragon 870 थोड़ी सी बेटर डील बना देता है। तो दोस्तों ये पीछे की पूरी कहानी होती है Qualcomm Snapdragon 888 की हीटिंग से रिलेटेड, और क्या लगता है ये प्रॉब्लम आने वाले समय सॉल्व हो पाएगी, ये बात आप मुझे नीचे कमेंट बता सकते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन में। Good bye.